जय हिंद दोस्तों, राजस्थान का एकीकरण पढ़ेंगे इस वीडियो में। RAS Pre 2023 को ध्यान में रखते हुए जल्दी से रिवाइज करने की कोशिश करेंगे। हमारा उद्देश्य रहेगा इस किताब में जो भी लिखा हुआ है हम उसे फटाफट रिवाइज कर लें। ठीक, देखिए राजस्थान का एकीकरण इस किताब में लिखा हुआ है, राजस्थान का एकीकरण एक रक्तहीन क्रांति थी जिसका उदाहरण संसार में ढूंढने पर भी नहीं मिलेगा। राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में पूरा हुआ है। ये सात चरण के नाम आपको याद रखने हैं। मत्स्य संघ, पूर्व राजस्थान या इसको राजस्थान संघ भी कहते हैं, संयुक्त राज्य राजस्थान, वृत्त राजस्थान, संयुक्त वृत्त राजस्थान और संयुक्त राजस्थान और पुनर्गठित राजस्थान। ये सात नाम उस किताब में इस तरह से लिखे हुए हैं। इन नामों में थोड़ा कन्फ्यूजन रहता है तो आपको ये नाम भी याद रखने हैं क्योंकि प्रश्न यहाँ से पूछ सकते हैं। नाम थोड़ा सा परिवर्तित हो सकता है, जैसे राजस्थान संघ छठे वाले चरण को भी राजस्थान संघ कहते हैं बहुत सी जगह, तो थोड़ा सा आप कंफर्म कर लेना कि पूर्व राजस्थान या राजस्थान संघ दूसरे चरण को कहा जाता है मेनली, और इस किताब में संयुक्त राजस्थान छठे चरण के लिए लिखा हुआ है। तो आइए देखते हैं, ये रक्तहीन क्रांति है। राजस्थान का निर्माण की एक प्रक्रिया है जो 18 मार्च 1948 से शुरू हुई और 1 नवंबर 1956 को ख़त्म हुई। टाइम लगा इसमें आठ साल सात महीने चौदह दिन, आठ साल सात महीने चौदह दिन आपको याद रखना है। अब दो समितियां हैं जहां से प्रश्न पूछे जाते हैं, एक है पी सत्यनारायण राव समिति और दूसरी है डॉक्टर शंकर राव देव समिति। आपको ये ध्यान रखना है कि इन दोनों समितियों का संबंध राजस्थान के कौन से चरण से है। तो सबसे पहले हम पी सत्यनारायण राव समिति के बारे में पढ़ते हैं। देखिए, वृत्त राजस्थान जो चतुर्थ चरण है, तो पी सत्यनारायण राव समिति वृत्त राजस्थान के निर्माण से संबंधित है। जब जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर जैसी बड़ी रियासतों को संयुक्त राज्य राजस्थान में मिलाए जाने की बात आई तो सबसे बड़ी समस्या हुई राजधानी कौन सी बनाई जाए, क्योंकि सभी बड़े शहर हैं और सभी राजधानी बनने लायक हैं। तो सरदार पटेल ने राजधानी के चुनाव के लिए पी सत्यनारायण राव समिति का गठन किया और उस समिति ने सुझाव दिया कि जयपुर को राजधानी बनाया जाए और हाईकोर्ट जोधपुर में रखा जाए, शिक्षा विभाग बीकानेर ट्रांसफ़र किया जाए, खनिज कस्टम और एक्साइज विभाग उदयपुर रखा जाए, वन और सहकारी विभाग कोटा रखा जाए और कृषि विभाग भरतपुर रखा जाए। इस तरह आपको याद रखना, वृत्त राजस्थान जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर को मिलाकर बनाया गया। तारीख है 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास। सभी को पता है 30 मार्च को हम राजस्थान दिवस मनाते हैं। तो चतुर्थ चरण 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास चार बड़ी रियासतों को मिलाकर बनाया गया। अब देखते हैं इससे संबंधित प्रमुख पद क्या हैं। तो राजप्रमुख थे मानसिंह द्वितीय थे, प्रधानमंत्री थे हीरालाल शास्त्री थे, महाराज प्रमुख थे भूपाल सिंह। यहाँ पे एक नया पद बनाया गया, राजप्रमुख मानसिंह को रखा गया हमेशा के लिए और महाराज प्रमुख भूपाल सिंह को सम्मान देने के लिए रखा गया। प्रधानमंत्री हमने देखा हीरालाल शास्त्री और एक पद था उपराज प्रमुख का, वो भीम सिंह जो कोटा के थे उनको दिया गया।
तो हमने वृत्त राजस्थान के निर्माण की प्रक्रिया देख ली। चौथा चरण है प्रधानमंत्री देख लिए हीरालाल शास्त्री, और चौथे चरण में संयुक्त राजस्थान प्लस चार बड़ी रियासतें। तो पी सत्यनारायण राव समिति का संबंध किससे है? वृत्त राजस्थान से है। चार बड़ी रियासतों को संयुक्त राजस्थान में मिलाया गया और राजधानी को जयपुर रखा गया और तारीख है तीस मार्च उन्नीस सौ उनपचास, राजस्थान दिवस। ठीक है, ये चार चीज़ें याद रखनी है, चार पांच चीज़ें, वृत्त राजस्थान, चतुर्थ चरण, चार बड़ी रियासतें, ठीक है। और जैसलमेर के लिए आठवां आश्चर्य जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, ये बात भी ध्यान रखनी है। उसके बाद देखते हैं डॉक्टर शंकर राव देव समिति। डॉक्टर शंकर राव देव समिति का संबंध किससे है, ये देख देखिए डॉक्टर शंकर राव देव समिति का संबंध पांचवें चरण से है। पांचवें चरण में क्या किया, वृत्त राजस्थान जब बन गया तो मत्स्य संघ को इससे अलग क्यों रखा जाए, इस बात पर विचार किया गया और मत्स्य मत्स्य संघ को वृत्त राजस्थान में मिलाया गया पांचवें चरण में, ये याद याद रखना। और पंद्रह मई उन्नीस सौ उनपचास को विलय हुआ और पांचवें चरण सम, समाप्त हुआ। राजधानी जयपुर ही थी। हीरालाल शास्त्री प्रधानमंत्री हैं और इनको प्रथम मुख्यमंत्री बनाया गया। प्रधानमंत्री पद को मुख्यमंत्री के नाम से जाना जाने लगा और राजप्रमुख मानसिंह सेकंड को बनाया गया। संयुक्त राज्य वृत्त राजस्थान बोला गया, इस पांचवें चरण को बोला गया संयुक्त राज्य वृत्त राजस्थान। वृत्त प्लस मत्स्य संघ मिलाया गया, एस वी आर से आपको याद रखना है संयुक्त वृत्त राजस्थान। ठीक है, और शंकर राव देव समिति में अन्य सदस्य कौन कौन से थे? आर के सिद्धू, प्रभु दयाल और हिम्मत सिंह, ये तीन सदस्य और थे, ये भी ध्यान रखना है, प्रश्न पूछ सकते हैं। उसके बाद हमने चौथा चरण पढ़ लिया, हमने पांचवा चरण पढ़ लिया। उसके बाद हम पढ़ते हैं तीसरा चरण। तीसरा चरण में क्या हुआ? तीसरे चरण में उदयपुर का विलय हुआ। राजस्थान संघ या पूर्व राजस्थान में उदयपुर का विलय किया गया। तो इसके प्रधानमंत्री थे माणिकलाल वर्मा, राजप्रमुख थे भूपाल सिंह, उपराज प्रमुख थे भीम सिंह। इसका उद्घाटन किया था जवाहरलाल नेहरू ने। तीसरे चरण का उद्घाटन किया था जवाहरलाल नेहरू ने, ये बात ध्यान रखनी है। उसके बाद ठीक है, तीसरा, चौथा और पांचवा चरण हमारा पूरा हो गया। अब हम पढ़ते हैं पहला चरण मत्स्य संघ। हम सबको पता है पहला चरण मत्स्य संघ अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और नीमराना ठिकाने को मिलाकर पहला चरण बनाया गया। अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस इसकी तारीख है। राजधानी अलवर रखी गई। प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत को बनाया गया, जो शोभाराम कुमावत अलवर के प्रजामंडल के नेता थे। राजप्रमुख उदयभान सिंह को बनाया गया, जो धौलपुर के शासक थे, और नामकरण के एम मुंशी ने किया। ये तीन चार बातें हैं पहले चरण से संबंधित, आपको याद रखनी है। और उद्घाटन किया था सत्रह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को एन वी गाडगिल ने किया था। इस जो पहला चरण बना उसका मंत्रिमंडल बनाया गया, उसमें कुछ नाम हैं गोपीनाथ यादव, जुगल किशोर चतुर्वेदी, भोलानाथ और चिरंजी लाल शर्मा और मंगल सिंह। इन नामों को भी याद रखना है आपको, ठीक है।
उसके बाद आता है दूसरा चरण। दूसरा चरण में नौ रियासतों को मिलाया गया। किसमें? नौ रियासतों को आपस में मिलाया गया दूसरे चरण में। तारीख है 25 मार्च 1948। कोटा, बूंदी, झालावाड़, बांसवाड़ा, टोंक, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, किशनगढ़, शाहपुरा, कुशलगढ़। और इसमें ठिकाना था कुशलगढ़ ठिकाना को दूसरे चरण में मिलाया गया। उद्घाटन करता है एन वी गाडगिल है। प्रधानमंत्री हैं गोकुल लाल असावा जो शाहपुरा के थे। राज प्रमुख है भीम सिंह कोटा के थे। उपराज प्रमुख बहादुर सिंह बूंदी के थे। तो इस तरह से हमने पहला चरण पढ़ लिया, दूसरा चरण पढ़ लिया और तीसरा चरण पढ़ लिया, चौथा चरण पढ़ लिया, पांचवा चरण पढ़ लिया। अब आता है छठवां चरण। छठवें चरण में सिरोही को मिलाया गया संयुक्त व्रत राजस्थान में, ठीक है, सिरोही को मिलाया गया है संयुक्त व्रत राजस्थान में। सीएम बने हैं हीरालाल जी और राज प्रमुख है मानसिंह द्वितीय रहे। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनपचास तारीख है, इसी दिन भारत का संविधान लागू हुआ था, तो विधिवत राजस्थान का नामकरण किया गया इस दिन। उसके बाद सातवें चरण में क्या हुआ? सातवें चरण में, सातवें चरण की डेट है एक नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस उन्नीस सौ छप्पन। अजमेर, मेरवाड़ा और आबू देलवाड़ा और सुनेल टप्पा, ये तीन क्षेत्र हैं। अजमेर मेरवाड़ा का केंद्र शासित केंद्र शासित प्रदेश था। आबू देलवाड़ा और सुनेल टप्पा दो क्षेत्र थे। आबू देलवाड़ा सिरोही में था और सुनेल टप्पा झालावाड़ का क्षेत्र था। इन तीनों को भी मिलाया गया और राजस्थान का पुनर्गठित राजस्थान का निर्माण किया गया। सिरोंज मध्य प्रदेश का क्षेत्र था, मध्य प्रदेश सिरोंज राजस्थान का क्षेत्र था जिसे मध्य प्रदेश में मिला दिया गया। राजधानी बनी जयपुर, सीएम बने मोहनलाल सुखाड़िया और प्रथम राज्यपाल बने गुरमुख निहाल सिंह। इस तरह से हम, हमने ये राजस्थान के सातों चरण पढ़े हैं।